हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुआ है, भारत सरकार की cabinet ने अपनी cabinet समितियों की घोषणा कर दी है। तो cabinet समितियाँ क्या होती हैं, ये कैसे काम करती हैं, इनका प्रमुख काम क्या होता है, इस चीज पर हम चर्चा करेंगे। एक नजर इस पर भी डालेंगे कि cabinet समितियों में कौन-कौन लोग हैं, लेकिन वो आपको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आमतौर पे cabinet समितियों में जो लोग होते हैं उससे आपको उनके राजनीतिक कद का अंदाजा मिलता है, लेकिन वो नाम आपको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो नाम मैं आपको केवल कुछ समय के लिए ही दिखाऊँगा और इसके अलावा जो है मैं आपको बताऊँगा कि यार, अ, यहां पर, अ, किस तरह से आपको जो है, अ, cabinet समितियों को समझना है। ठीक है, तो ये चर्चा जल्दी से शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले आपको बता दूँ 8 जुलाई से शाम 6 बजे से हमारा P2I बैच शुरू होने वाला है। एजे लाइव कोड लगा के आप सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में इससे जुड़ सकते हैं। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और Mains के, Mains के क्वेश्चंस के लिए आपको डेली फीडबैक, समाधान सब मिलेगा। इसके अलावा प्री और Mains की टेस्ट सीरीज, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको हम दिल्ली बुलाएँगे, आपका रहना खाना पढ़ना सब इसी खर्चे में इंक्लूडेड होगा और 18 किताबें आपके घर पहुंचेंगी। तो भाई ये सारी चीजें आपको मिलेंगी 27,999 में अगर आप एजे लाइव कोड लगाते हैं। बिल्कुल इंतजार मत कीजिए, 8 तारीख से शुरू हो रहा है, 5 आज मेरे ख्याल से हो गई, 5 है कि 4 है, आज 4 तारीख है, चलिए आज 4 है। तो भाई तुरंत जो है आप इस बैच से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। चलिए फटाफट चर्चा शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बार सूची देख लेते हैं। तो सूची में मैं कहां नाम लिखता तो आपको दिखाई देता हूं। तो भाई ये cabinet committee फॉर्म हुई है, cabinet समितियाँ बनाई गई हैं। इनका पहले मैं आपको जल्दी से एक बार लिस्ट दिखा देता हूं। N D T V dot com एक अच्छी वेबसाइट है, यहां पर देख लेते हैं। तो ये फुल लिस्ट इन्होंने यहां पर छापी है, आप देख सकते हैं। अपॉइंटमेंट्स committee ऑफ cabinet. तो भाई देश में जो भी बड़ी नियुक्तियाँ होती हैं उनके लिए उन पर, अ, काम कौन करता है? cabinet की जो नियुक्तियों की समिति होती है। ठीक है, तो अपॉइंटमेंट समिति में केवल दो ही सदस्य हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह। ये दो लोग केवल इसमें नियुक्त किए गए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट समिति होती है। देश में जो भी बड़े-बड़े सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं, सेना में बड़ी नियुक्तियाँ हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो में बड़ी नियुक्तियाँ हैं, आमतौर पर उन सब इन, ये, वो सारा काम ये समिति करती है। ठीक है, cabinet committee on अकोमोडेशन, बड़ा विवाद रहता है भाई इसको लेकर, घर का मामला कि सांसदों को कौन से घर मिलेंगे, मंत्रियों को कौन से घर मिलेंगे वगैरह वगैरह। उसमें अमित शाह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमन, मनोहर लाल साहब जो पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री थे, खट्टर साहब और पीयूष गोयल। ठीक है, ये पाँचों cabinet मंत्री हैं। अब देखिए नाम क्या है, cabinet समिति, तो इसके सदस्य कौन हो सकते हैं? cabinet सदस्य। तो इसमें कई बार आपको राज्य मंत्रियों की भी आवश्यकता होती है, तो किनको, इसीलिए राज्य मंत्री इसमें शामिल किए गए हैं। Jitendra Singh minister of state of independent charge हैं, स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री हैं, लेकिन उनको कैसे बुलाया गया है? विशेष अतिथि के तौर पे, क्योंकि cabinet समिति है तो इसमें सदस्य केवल cabinet के हो सकते हैं, बाकी लोगों को विशेष अतिथि के तौर पे भी बुलाया जा सकता है। आर्थिक मामलों की cabinet समिति जो है, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी, शिवराज सिंह चौहान, निर्मला सीतारमन, एस जयशंकर, देखिए कितनी लंबी समिति है, एच डी कुमारस्वामी, पीयूष गोयल, धर्मेंद्र प्रधान और राजीव रंजन सिंह यानी कि ललन सिंह के नाम से भी जिनको जाना जाता है। तो भाई आर्थिक मामलों की समिति अलग-अलग विभागों में, अलग-अलग मंत्रालयों में किस तरह से वित्त का बंटवारा होना है वगैरह, इस तरह की चीजों पे यह काम करती है। Cabinet committee on parliamentary affair, संसदीय मामलों में संसद का सत्र कब बुलाना है, सत्रावसान कब करना है, क्या-क्या इस सत्र का एजेंडा होना चाहिए, कोऑर्डिनेशन कैसे करना है, इसमें राजनाथ सिंह इसके अध्यक्ष होंगे। देखिए अब तक की सारी समितियों में प्रधानमंत्री सदस्य थे और प्रधानमंत्री अगर किसी भी cabinet समिति के सदस्य होते हैं, अकोमोडेशन वाली के नहीं थे, माफ कीजिएगा, तो प्रधानमंत्री अगर किसी भी समिति के सदस्य होते हैं तो वो स्वतः उसके अध्यक्ष हो जाते हैं। लेकिन जैसे आवास वाली समिति के अध्यक्ष अमित शाह हैं, ठीक है, आर्थिक मामलों में प्रधानमंत्री सदस्य हैं तो वही अध्यक्ष हैं। अब संसदीय मामलों में राजनाथ सिंह साहब अध्यक्ष हैं, राजनाथ सिंह, अमित शाह, जेपी नड्डा, निर्मला सीतारमन, ललन सिंह, वीरेंद्र कुमार, राममोहन रायडू नायडू जो सिविल एविएशन मंत्री हैं, जुआल ओरम, किरण रिजिजू और सी आर पाटिल। और इसमें भी देखिए मंत्री, राज्य मंत्रियों को बुलाया गया है, अर्जुन राम मेघवाल और एल मुरुगन को, लेकिन इनको भी स्पेशल इनवाइटी के तौर पर बुलाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट committee राजनैतिक मामलों की समिति जो होती है, प्रधानमंत्री मोदी उसके सदस्य हैं तो ऑब्वियसली अध्यक्ष वही होंगे। राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी, जेपी नड्डा, निर्मला सीतारमन, पीयूष गोयल, जीतन राम मांझी, सर्बानंद सोनोवाल, राममोहन नायडू, भूपेंद्र यादव, अन्नपूर्णा देवी, किरण रिजिजू और जी किशन रेड्डी इसके सदस्य हैं। cabinet committee on security बहुत इंपॉर्टेंट समिति मानी जाती है, तो इसमें प्रधानमंत्री और बिग फोर, इसका नाम, नाम इसके सदस्यता आमतौर पर फिक्स होती है, भारत के प्रधानमंत्री और जो चार सबसे इंपॉर्टेंट मंत्रालय माने जाते हैं उनके मंत्री, यानी कि गृह, विदेश, आपका वित्त और रक्षा, इन चार मंत्रालयों के मंत्री। तो प्रधानमंत्री तो आपके रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और विदेश मंत्री एस जयशंकर, वो इसके सदस्य हैं। ये नंबर सात और नंबर आठ वाली जो समितियाँ हैं ये 2019 के पहले नहीं होती थी, याद रखिएगा। बाकी समितियाँ पहले से होती है, लेकिन ये नंबर सात पर ये जो समिति आप देख रहे हैं इन्वेस्टमेंट एंड ग्रोथ, ये वाली समिति जो आपको दिखाई दे रही है निवेश और विकास वाली, ये वाली निवेश और आर्थिक वृद्धि वाली समिति जो है, इस समिति को प्रधानमंत्री मोदी ने 2019 में बनाया था। तो 2019 के पहले ये समिति नहीं होती थी, लेकिन सरकार की प्राथमिकता थी कि यार हम निवेश को बढ़ावा दें, तो 2019 से दो नई समितियाँ ऐड की गई। उसके पहले छह होती थी, अब आठ होती है। तो इस समिति में एक तो आपकी निवेश और विकास वाली समिति है, जिसके सदस्यों की सूची आप यहां पर देख सकते हैं। जल्दी से नाम पढ़ लेते हैं, पर नाम आपको याद नहीं करने हैं। प्रधानमंत्री मोदी, राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमन, पीयूष गोयल, प्रहलाद जोशी, गिरिराज सिंह, अश्विनी वैष्णव, ज्योतिरादित्य सिंधिया, हरदीप पुरी, चिराग पासवान। और इसमें भी विशेष आमंत्रित के तौर पे राव इंद्रजीत सिंह और प्रताप राव जाधव को शामिल किया गया है। और अगली समिति जिसको प्रधानमंत्री ने जो है अपने कार्यकाल में बनाया था 2019 में, नरेंद्र मोदी साहब की दूसरी सरकार जो थी उसमें बनाया गया था, वो था स्किल डेवलपमेंट वाली समिति जो थी, ये रहा नंबर आठ, cabinet committee on skill employment and livelihood, यानी कि कौशल पर, रोजगार पर और जीवन यापन पर, इन चीजों पर भी एक cabinet समिति बनाई गई है। इसमें भी प्रधानमंत्री शामिल है तो अध्यक्षता वही करेंगे। सदस्यों की सूची आप देख सकते हैं, ठीक है, लंबी चौड़ी सदस्यों की सूची है। इसमें भी प्रधानमंत्री राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमन, पीयूष गोयल, धर्मेंद्र प्रधान, अश्विनी वैष्णव, भूपेंद्र यादव, गजेंद्र सिंह शेखावत, हरदीप पुरी, मनसुख मंडाविया और जयंत चौधरी जो है उनको इसमें विशेष इनवाइटी के तौर पे ऐड किया गया है। ठीक है, तो भाई ये आठ cabinet समितियां हैं जिनका गठन सरकार ने किया है। तो ये तो हो गए नाम वाम। तो आपको मैंने अब तक क्या बता दिया कि पहले क्या होती थी, छह समितियां होती थी, 2019 में इनको बढ़ाकर आठ कर दिया गया और दो नई समितियां ऐड कर दी गई। यह आपको अब तक समझ में आ गया। इसके अलावा कोई जरूरी नहीं है कि प्रधानमंत्री हर किसी के सदस्य हो, लेकिन अगर प्रधानमंत्री सदस्य हैं, प्रधानमंत्री अगर सदस्य हैं तब वो अध्यक्ष वही रहेंगे। प्रधानमंत्री किसी दूसरे की अध्यक्षता में काम नहीं करेंगे। अगर प्रधानमंत्री सदस्य हैं तो अध्यक्ष वही रहेंगे, अगर प्रधानमंत्री सदस्य नहीं है तो कोई और व्यक्ति जो वरिष्ठ व्यक्ति है वो अध्यक्ष हो सकता है। ठीक है, इसमें केवल cabinet के लोग शामिल होंगे, केवल cabinet के सदस्य जो हैं वही शामिल होंगे। यह बात भी आपको समझ में आ गई। राज्य मंत्रियों को इसमें विशेष अतिथि के तौर पे बुलाया जा सकता है। तो राज्य मंत्री जो हैं वो आ सकते हैं, लेकिन अगर उनको विशेष निमंत्रण दिया जाए तो उनको अतिथि के तौर पर बुलाया जा सकता है, विशेष निमंत्रण पर वो आ सकते हैं, वरना ये क्योंकि नाम cabinet समिति है तो केवल cabinet के सदस्य ही इसमें सम्मिलित हो सकते हैं। यह बात आपको क्लियर हो गई। इतनी सी बात तो, इतनी बातें तो आपको लिस्ट देखकर समझ में आ गई, मेरे को पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए आपको मैंने लिस्ट दिखाई। आपको रटने वटने की कोई जरूरत नहीं है कि कौन कौन सी समिति में कौन कौन है। तो अब ये cabinet समितियां बनती क्यों हैं? सवाल यह आता है कि भाई cabinet तो खुद बैठक करके निर्णय कर सकता है, cabinet समितियां क्यों बनती हैं? देखिए, यूनियन cabinet जो होती है वो एक बड़ी बॉडी होती है। जैसा कि आप जानते हैं वर्तमान सरकार में भी अगर आप cabinet मंत्री देखें तो मेरे ख्याल से तीस पैंतीस cabinet मंत्री होंगे, और ये सभी cabinet मंत्री बड़े व्यस्त भी होते हैं। भाई प्रधानमंत्री बड़े व्यस्त हैं, बाकी सभी लोग बड़े व्यस्त हैं। तो और सरकार जो है वो हर समय पर बहुत सारे निर्णय लेती है, cabinet के ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारी होती है। अब जैसे मकानों के आवंटन की जिम्मेदारी भी cabinet की है, सारी नियुक्तियों की जिम्मेदारी भी cabinet की है। तो क्या आपके विचार में यह एक उचित तरीका है कि पूरी cabinet बैठ के सभी चीज पर चर्चा करे?
बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो आप? मतलब आप ऐसे सोचो कि यार कोई कंपनी है, इसको एक किसी कंपनी से कंपेयर करोगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा कि एक कंपनी है, कंपनी में जैसे मान लो StudyIQ भी है, भाई StudyIQ में कंटेंट बनता है, StudyIQ में हम पढ़ाते हैं, StudyIQ में हमारा पोर्टल भी है, हमारा यूट्यूब भी है, टेक्निकल टीम भी है बहुत लंबी चौड़ी, ऐसा तो नहीं है ना खाली टीचर ही हैं बस, टेक्निकल टीम भी है। StudyIQ में भाई टीचर हायर होते हैं, उनको वो नौकरी करते हैं, उनको तनख्वाह मिलती है, फाइनेंस डिपार्टमेंट भी है। StudyIQ में नए लोग कैसे आएंगे उसके लिए एचआर डिपार्टमेंट भी है, ये सब है। तो आप एक बात बताइए कि अगर मान तो आप ऐसे विभाग क्यों बनाते हैं? मान लीजिए कोई भी निर्णय करना है, आपको यह देखना है कि भाई अगले साल हमको कितने नए अध्यापक हायर करने हैं, क्या सारी कंपनी जाके बैठेगी वहां पर? सारी कंपनी के सारे एम्प्लॉय को बुलाकर आप बिठाओगे और सब चर्चा करोगे कि भैया अगले साल हमें कितने लोग और चाहिए? ऐसा तो नहीं करोगे ना आप। आपने क्या किया है, कुछ लोगों को स्पेशली ये काम दे दिया, यार तुम तय कर लो, तुम इस चीज को स्टडी कर लो और उसके बाद तुम सीईओ वगैरह को बता देना कि भाई इतने लोग चाहिए। सीईओ उसमें बदलाव कर सकते हैं, लेकिन आमतौर पे उनकी बात मान ली जाती है। ये बात सही है कि नहीं है? अब जैसे मुझे भी जो पढ़ाना है वो लगभग मैं तय कर लेता हूं, उसके बाद मुझे कुछ लोगों को बताना होता है कि भाई ये ये चीजें मैं करना चाहता हूं, उसमें अगर कोई बदलाव के सुझाव आते हैं तो हम करते हैं, वरना हमें जैसे करना है हम वैसे ही करते हैं। ये बात क्लियर है? तो ऐसे ही cabinet भी फंक्शन करती है कि अलग-अलग कामों पर लंबी गंभीर चर्चा के लिए cabinet ने अपने अंदर छोटी-छोटी बॉडीज बनाई हुई हैं जो कि उन चीजों पर विशेष तौर पर चर्चा करेगी। ये बात समझ में आ गई? ताकि हर चीज पर cabinet को पूरी cabinet बैठकर चर्चा ना करे। ये बात क्लियर हो गई आपको? इसमें कोई डाउट तो नहीं है कि भाई इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, एकदम स्पष्ट है कि भाई एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड सी चीज है कि हर चीज पर पूरी cabinet को चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। तो cabinet की समितियां जो होती हैं ये आमतौर पर चीजों पर चर्चा करती हैं, चीजों पर विचार विमर्श करती हैं, उस विमर्श के आधार पर ये निर्णय लेती हैं और अपना निर्णय ये cabinet के सामने रखती हैं। याद रखिएगा, जो cabinet रेजोल्यूशन, cabinet का प्रस्ताव पास होता है वो cabinet में ही होता है, लेकिन अपना ये समितियां अपने प्रस्ताव cabinet के सामने रखती हैं, cabinet उसमें संशोधन कर सकती है। यह बात संभव है कि cabinet चाहे तो उनमें संशोधन कर सकती है, लेकिन आमतौर पे cabinet समितियों का निर्णय जो होता है cabinet उनको स्वीकार कर लेती है और फिर cabinet द्वारा उनका स्वीकार किया जाना एक औपचारिकता मात्र रह जाती है। तो याद रखिएगा कि cabinet समितियां जो हैं ये एक तरह से cabinet का काम सरल करती हैं, cabinet का काम जो है उसको ये सरल करती हैं। ये बात स्पष्ट हुई, ये इनका प्राथमिक काम है। ये भी याद रखिएगा, ये cabinet समितियां जो हैं इनका संविधान में कहीं जिक्र नहीं है। समितियां जो हैं, क्योंकि कई बार आजकल UPSC इस तरह के सवाल पूछता है, तो आप याद रखिएगा संविधान में यह कहीं नहीं लिखा हुआ है कि cabinet समिति बनेगी, ऐसा कोई जिक्र संविधान में नहीं है। लेकिन संविधान जो है वो अनुच्छेद 77(3 के अनुसार, अनुच्छेद 77(3 के अनुसार जो है राष्ट्रपति को यह अधिकार देता है कि राष्ट्रपति सरकार के कामकाज को सुचारू रूप से चलाने के लिए जो भी व्यवस्था उन्हें करनी है वो कर सकते हैं। ठीक है, तो राष्ट्रपति मतलब एक तरह से केंद्र सरकार को अधिकार देता है कि भाई आपको अपना शासन प्रशासन ठीक से चलाना है, उसके लिए आप जो सुधार करना चाहो, जो व्यवस्था बनाना चाहो बना सकते हो। तो इसी प्रावधान का प्रयोग करके cabinet समितियां बनाई गई हैं ताकि सरकार जो है उसका काम ठीक से चले। लेकिन cabinet समिति स्वतः अपने रूप में वो, इसमें याद रखिएगा संविधान में कहीं पर भी शामिल नहीं है। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही है, और cabinet समितियों को लेकर कुछ और नया आएगा तो मैं आपको निश्चित तौर पे सबसे पहले बताऊंगा। ठीक है, चलिए जाते जाते आपको फिर से बता दूं कि भाई P2I बैच जो है 8 तारीख से शुरू हो रहा है। डेट याद रखिएगा, शाम 6 बजे टाइम याद रखिएगा, एजे लाइव कोड याद रखिएगा, और सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में आपको मिल जाएगा। भारत में इससे बेहतर कोर्स आपको नहीं मिलेगा। मेरी बात मत मानिए अगर आपको नहीं माननी, लेकिन हमारे किसी भी अध्यापक के सैंपल वीडियोस जाकर देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे यहां किस स्तर की पढ़ाई होती है। और यह सबसे अच्छा तरीका है जानने का कि भाई कोर्स कैसा है। हमारे किसी भी अध्यापक के, जो अध्यापक आपको पसंद नापसंद हो, किसी भी अध्यापक के हमारे चैनल पे जाके आप यूट्यूब पे वीडियोस देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे अध्यापन का स्तर कैसा है। और अगर आपको अच्छा लगे तो आप हमारे बैच से तुरंत जुड़ जाइए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.